Hello viewers, welcome to my YouTube channel कान और बालो के आधार पे आप किसी भी मनुश्य का नेचर किस परकार जान सकते हैं वो आप मेरी इस वीडियो में जानिए कान मनुश्य की चोथी ज्यानिंदरी है इसका एक हिस्सा शरीर के बाहर दिखाई देता है जबकि एक हिस्सा शरीर के अंदर होता है आए जानते हैं कैसे कान वाले इनसान का नेचर कैसा होता है चोटे कान जिन लोगों के कान चोटे होते हैं ऐसे लोग बहुत बलशाली होते हैं ये विश्वश्निय होते हैं साथ ही ये कला के छेतर में रूची रखते हैं जदी कोई इनसे कोई वस्तु माग ले तो ये उसे मना नहीं करते बड़े कान वाले जदी किसी व्यक्ति के कान बड़े हो तो वो विचारशील करमट वैवारिक तथा समय का पाबंद होता है इन्हें किसी भी काम में लेट लतीफी पसंद नहीं होती और ये सब काम वैवस्तिक तरीके से करने में विश्वास रखते हैं चोड़े कान समुदर सास्त के अनुसार यदि किसी के कानों में चोड़ाई सामाने से अधिक हो तो ऐसे लोगों के पास सभी तरह के सुख और सुविदाय होती है ये अपने जीवन में हर सुख प्राप्त करते हैं ऐसे लोग अवसरवादी भी होते हैं सामाने से अधिक छोटे कान यदि किसी व्यक्ति के कान बहुत ही जादा छोटे होते हैं तो ऐसे लोग सभाव में चंचल होते हैं, ये भगवान पर बहुत विश्वास करते हैं, कभी-कभी ऐसे लोग लाल्ची भी हो जाते हैं और किसी के साथ भी धोका कर सकते हैं, किसी से काम निकलवाना इन्हें खूब आता है। बीच से दबे हुए कान, किसी व्यक्ति के कान के बीच का भाव दवा हो तो आम तोर पर वै अपराधी प्रवर्ति का होता है। एक रोम गूप से एक बाल होना ही शुब होता है। ऐसे बाल ही उत्तम होते हैं लेकिन यदि एक बाल से कई शाखाएं निकली हो तो ऐसे व्यक्ति का सभाव थोड़ा खराब रहता है। विश्वास करने योग एवं उच जीवन सक्ति वाले होते हैं जिस इंसान के बाल कम उमर में ही सफेद हो जाते हैं। वो लोग मांसी रूप से अपेक्षा ग्रत कमजोर होते हैं। पतले बाल जिनके बाल पतले होते हैं उनका सभाव उत्तम होता है। वैव्यक्ति उदार प्रेमी दयालू संकोची तथा सम्वेदन सील भी होता है। इसके विप्रीद मोटे एवं कड़े बालो वाले लोगों में उत्तम स्वास्त एवं उच्च जीवन सकती होती है। सरल, सीधे बाल, आत्म लक्षन, सरल सभाव एवं सीधी कारेपरणाली के सूचक हैं। यदि बालो में सरलता की अपेक्षा लहरीला पन होते हैं। काले, चिकने, मुलायम, आकरशक तथा सरल वाल, स्रियों को सवभागे, संपत्ति तथा स्वास्त प्रदान करते हैं। जबकि पीले, लाल, करकश, रूखे, छोटे तथा बिखरे वाल स्रियां से देव दुखी रहती हैं। तो दोस्तों, आज मैंने आपको बाल और कानों से जुड़ी हुई कुछ बाते बताए हैं। किस परकार आप बाल और काडों से किसी भी मनुस्य का सभाव जान सकते हैं। अगर आपको मेरे द्वारा दी हुई ये जानकारी पसंद आई है तो इसे लाइक कीजिए। अपने दोस्तों के साथ अपने प्रेजनों के साथ इस वीडियो को शेयर कर लीजिए। इसके साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। धन्यवाद।